एक बर फिर चमकी शिवानी कुमारी की किस्मत बॉलिवुड में हुई धमाकेदार एंटरी करोड़ो की बजट वाली फिल्म में शिवानी को मिला लीड रोल अब बॉलिवुड की हिरोईन बनेगी गाउ की ये छोरी करोणों की लागत से बन है इस फिल्म में नजर आएगी शिवानी कुमारी डारेक्टर ने सोशल मीडिया पर किया बड़ा अयलान बतार हिरोईन बॉलिवुड में शिवानी कुमारी की इंट्रे से फैंस वे गदगद जल शुरू होगी शूटिंग वीडियो में जाने शिवानी की पहली फिल्म से जुड़ी पूरी जानकारी सोशल मीडिया स्टार और बिग बॉस ओटी टी थी से चर्चा में आई शिवानी कुमारी ने अपने लाखो फैंस इखटे कर लिये हैं शिवानी कुमारी ने शोशल मीडिया से बिग बॉस OTT 3 का सफर पूरा किया और अब उन्हें बॉलिवुड की फिल्म मिल गई है। शिवानी कुमारी को लेकर फिल्म डारेक्टर कैलाश ने शोशल मीडिया पर आकरिया जानकारी दी है। साथ ही फिल्म का नाम और बजट भी बताया। शिवानी को मिल गई पहली बॉलिवुड फिल्म कैलास मासूम ने शिवानी कुमारी के साथ अपने ओफिस से तस्वीरे भी शेयर की हैं। इन तस्वीरों में कैलास और शिवानी को फिल्म के लिए डील करते देखा जा रहा है। कैलास मासूम ने शिवानी संग फिल्म का एलान कर लिखा है। ग्रेंट फिनाने से पहले शिवानी को मिल गई बॉलिवुड फिल्म बतौर हिरोईन करेंगी फिल्म में काम। बिग बॉस के घर से बाहर निकलने के बाद शिवानी आज मेरे आफिस आई और साथ ही अब शेक भाई भी आए थे। करोणों की लागत से बनने वाली फिल्म घोडी पे चड़के आना के लिए आज शिवानी को बतौर हिरोईन साइन किया। हाला कि शिवानी को बिग बॉस में जाने से पहले ही फिल्म में ले लिया गया था। लेकिन आज शिवानी को लीड रोल में फाइनल किया। बतार लीड रोल में दिखेंगी शिवानी, इस पोस्ट में आगे लिखा है इस फिल्म के निर्माता कैलाश मासूम ने कहा कि मुझे खुशी है कि शिवानी इस फिल्म में मुख्य हिरोईन के रूप में काम करेंगी, उनके अंदर कमाल की प्रतिभा है, इस फिल्म में श्राग्राम पर 6 मिलियन लोग फॉलो करते हैं शिवानी अपने देशी और दिहाती अंदाज से अपने फैंस को भाती हैं और बिग बॉस ओटिटी 3 के घर में भी शिवानी ने दर्शकों को जम कर्मन रंजन किया था अब शिवानी के फैंस को उनकी फिल्म का बेसबरी से इं अधाकारा सना मकबूल ने बिग बॉस ओटिटी सीजन 3 का खिताब अपने नाम किया और 25 लाख रुपय का नगत पुरसकार जिता एक शांदार फिनाले में टीवी अधाकारा सना मकबूल को बिग बॉस ओटिटी 3 सीजन का विजेता घोशित किया या घोशना बॉलिवुट के दिगच अपने तान इनल कपूर ने की थी जिन्होंने लोगप्रिय रियाल्टी शो के सीजन के संस्क्रण की मेजबानी की थी